आदरणीय बंधुओं, माताओं व मेरी प्यारी बहनों, राधे राधे। आपका हमारे इस YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको महाभारत की कथा के द्वारा बताऊंगी कि किस प्रकार Bhishm Pitamah ने द्रोपदी को समझाया कि खाए गए अन्न का हमारे मन शरीर पर कैसा प्रभाव पड़ता है। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। वीडियो को शेयर और लाइक भी करें। बात उस समय की है जब महाभारत का युद्ध चल रहा था। Bhishm Pitamah अर्जुन के तीरों से घायल होकर बाणों की शैया पर पड़े हुए थे। संध्या के समय जब युद्ध विराम होता था तो कौरव और पांडव दल के लोग प्रतिदिन उनसे मिलने आया करते थे। एक दिन का प्रसंग है जब युधिष्ठिर अपने चारों भाइयों और द्रोपदी सहित Bhishm Pitamah से मिलने आए। वे Bhishm Pitamah के चारों तरफ बैठे हुए थे और Bhishm Pitamah उन्हें उपदेश दे रहे थे। वे जिंदगी के हर पहलू से उन्हें अवगत करा रहे थे। वे सभी श्रद्धापूर्वक उनके उपदेशों को सुन रहे थे। लेकिन तभी अचानक द्रोपदी खिलखिलाकर हंसी। द्रोपदी की इस हरकत से Bhishm Pitamah आहत हुए और उन्होंने अपना उपदेश देना बंद कर दिया। पांडव भी द्रोपदी के इस व्यवहार से आश्चर्यचकित थे कि द्रोपदी के ऐसा करने का क्या कारण है। इस घटना के बाद सभी एकदम शांत हो गए। कुछ समय रुकने के बाद Bhishm Pitamah ने द्रोपदी से कहा कि तुम एक उत्तम कुल की कन्या और संभ्रांत कुल की बहू हो। तुम्हारे इस प्रकार हंसने का क्या कारण है, मैं ये जान सकता हूँ। द्रोपदी बोली, Pitamah, आप मेरे लिए पूजनीय हो, आपको मेरा सादर नमन है। लेकिन आज आपकी ये बातें सुनकर कि आप हमें अन्याय के विरुद्ध लड़ने का उपदेश दे रहे हो, लेकिन मैं जानना चाहती हूँ, जब भरी सभा में मेरे साथ अन्याय हो रहा था, बड़े-बड़े महारथी उस सभा में उपस्थित थे और दुर्योधन के कहने पर दुशासन ने मुझे भरी सभा में निर्वस्त्र करना चाहा, उस समय आपका ये उपदेश कहाँ था? तब आपने अन्याय के विरुद्ध आवाज क्यों नहीं उठाई? तब आप मेरी सहायता के लिए क्यों नहीं आए? आखिर आपने तब मौन क्यों धारण कर लिया था? द्रोपदी की ये बातें सुनकर बाणों की शैया पर पड़े Bhishm Pitamah की आंखों में आंसू आ गए और कातर शब्दों में उन्होंने द्रोपदी से कहा, पुत्री, तुम जानती हो उस समय मैं दुर्योधन का अन्न खा रहा था। वो अन्न जो प्रजा को दुखी कर इकट्ठा किया गया था।
उस पाप द्वारा कमाए गए अन्न को खाकर मेरी बुद्धि, मेरे संस्कार क्षीण पड़ गए थे। फलस्वरूप मेरी वाणी अवरुद्ध हो गई थी। लेकिन अब अर्जुन के बाणों से घायल मेरे शरीर से वो रक्त बह चुका है और स्वाभाविक ही मेरे संस्कार वापस आ चुके हैं और अपने आप ही मेरे मुख से तुम लोगों के लिए अच्छे उपदेश निकल रहे हैं। इसलिए बेटी, जो जैसा अन्न खाता है उसका मन वैसा ही हो जाता है, वैसे ही विचार उसके रक्त में समा जाते हैं। इसमें व्यक्ति का कोई दोष नहीं होता। Pitamah की ये बातें सुनकर Dropadi मौन हो गई। तो बंधुओं, आपको भी कभी ना कभी अपने बड़ों के मुख से ये बात सुनी होगी कि जैसा खाए अन्न वैसा होए मन और जैसा पिए पानी वैसी होए वाणी। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।